नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rekha Tanwar, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको अमावस्या तिथि के बारे में बताना चाहूँगी कि सावन के महीने में अब की बार अमावस्या तिथि कब शुरू होगी और कब समाप्त होगी। अमावस्या तिथि के दिन हम ऐसे कौन से कार्य करें जिससे कि हमारे घर का ग्रह कलेश, वास्तु दोष, पितृदोष सभी दोष समाप्त हो जाएं और हमारे घर में सुख समृद्धि और बरकत बनी रहे। अमावस्या तिथि हमारे हिंदू धर्म में एक विशेष तिथि मानी गई है। इस तिथि को हम अपने पितरों का तर्पण करते हैं, उनसे हमारे घर में वंश वृद्धि की कामना करते हैं। अमावस्या तिथि के दिन सूर्योदय से पहले आपको उठना चाहिए और सबसे पहले सूर्य देव को गंगा जल और काले तिल मिलाकर सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से भी हमारे पितृ हैं वो प्रसन्न रहते हैं। आज के दिन दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके आपको तांबे के लोटे में थोड़ा सा गंगा जल, तुलसी का पत्ता, दुर्वा, सफ़ेद फूल, ये सभी चीज़ें डालकर पितरों का आपको तर्पण करना चाहिए। दक्षिण दिशा की तरफ मुख करके आपको ओम पितृ देवेभ्य नमः, ओम पितृ देवेभ्य नमः इस मंत्र का आपको जाप करके दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके आपको पितरों का तर्पण करना चाहिए। ऐसा करने से आपके पितृ हैं वो संतुष्ट रहते हैं और जिनके घर में पितृ संतुष्ट नहीं रहते उनके घर में अनेकों परेशानियां चली रहती हैं। घर में ग्रह कलेश है वो समाप्त नहीं होता है। काफ़ी दिनों से कोई व्यक्ति जो बीमार है उसको कोई दवाई नहीं लगती है, वो बीमार ही रहता है। तो ऐसे में आपको समझ जाना चाहिए कि आपके घर में पितृदोष लगा हुआ है। पितृदोष के और भी अनेकों लक्षण हैं। अगर आपकी शादी को काफ़ी वर्ष हो चुके हैं, आपको संतान का योग नहीं बन रहा है, तो ऐसे में भी समझ जाना चाहिए कि आपके घर में आपको पितृदोष लगा हुआ है। जिस घर परिवार में पितृ असंतुष्ट रहते हैं, जिनको पितृदोष लगा हुआ है, उनके घर में वंश वृद्धि होने में दिक्कत आती है, उनको पुत्र संतान की प्राप्ति नहीं होती है। घर परिवार का जो ग्रह क्लेश है वो कभी समाप्त नहीं होता है। किसी भी एक व्यक्ति का शादीशुदा ना होना, एक व्यक्ति उनके घर में कोई ना कोई बिना शादी के ही रहेगा, ऐसा पितृदोष के कारण ही होता है। पितृदोष से बचने के लिए आपको कुछ उपाय भी अवश्य करने चाहिए। पितरों की शांति के लिए, उनके तर्पण के लिए अगर आप अमावस्या तिथि के दिन ये छोटे-छोटे उपाय कर लेते हैं तो आपके घर में सुख समृद्धि बरकत के जो द्वार हैं वो खुल जाते हैं। आपके घर में हमेशा माँ अन्नपूर्णा और लक्ष्मी की कृपा है वो बरसती रहती है। हरियाली अमावस्या के दिन हरे पेड़ पौधों को लगाने का भी विशेष महत्व बताया गया है। आप अपनी राशि के अनुसार कौन सा पौधा लगाकर पितरों की कृपा प्राप्त कर सकते हैं, माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं, ऐसे कुछ पौधे भी मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले आप नोट कर लें अमावस्या तिथि कब शुरू हो रही है। अमावस्या तिथि सात अगस्त शनिवार के दिन शाम के समय सात बजकर बारह मिनट से शुरू होगी और आठ अगस्त के दिन रविवार के दिन शाम को सात बजकर बीस मिनट पर अमावस्या तिथि है वो समाप्त हो जाएगी। जब भी आपको सूर्य उदय के साथ जो तिथि मिलती है उसी तिथि में आपको कोई भी व्रत, त्योहार, अमावस्या, पूर्णिमा मनानी चाहिए। तो आज के समय पर आपको आठ अगस्त रविवार के दिन उदया तिथि मिल रही है, तो ऐसे में हरियाली अमावस्या आठ अगस्त रविवार के दिन मनाई जाएगी। स्नान दान भी आपको रविवार के दिन ही करना होगा, लेकिन शनिवार के दिन जो शनिवार से अमावस्या तिथि शुरू होगी उस दिन आप पीपल वृक्ष की पूजा, पीपल में मीठा जल आप अवश्य अर्पित करें। शाम के समय सूर्य अस्त के बाद आपको पीपल वृक्ष के नीचे एक तिल का दीपक या फिर शुद्ध देसी घी का दीपक आपको पितरों के समक्ष अवश्य लगाना चाहिए। पीपल के वृक्ष में ब्रह्मा, विष्णु, महेश तीनों देवताओं का भी वास माना गया है। पीपल के वृक्ष की पूजा करने से हमारे पितृ हैं वो संतुष्ट रहते हैं, उनको मोक्ष की प्राप्ति होती है। अगर आप आज के दिन पीपल के वृक्ष का कोई पौधा समुद्र के किनारे, किसी नदी के किनारे, किसी सरोवर या तालाब के किनारे लगाते हैं और जो जो वो पौधा बड़ा होता है उसके पत्ते जब पानी में पड़ते हैं तो आपके पितृ हैं वो तृप्त हो जाते हैं। तो आपको कभी मौका मिले तो पीपल का वृक्ष जब तक आप उसकी सेवा कर पाएँ, जब तक वो अच्छे से वृक्ष ना बन पाए, आपको अपने जीवन में एक पीपल का वृक्ष अवश्य लगाना चाहिए। इससे आपके घर परिवार में वंश वृद्धि होती है, आपके घर में गृह कलेश है वो समाप्त होता है, पितृदोष समाप्त होता है। काफ़ी दिनों से अगर आपके घर में काल सर्प दोष भी चला हुआ है तो ऐसा करने से काल सर्प दोष भी आपका समाप्त हो जाता है। शनिवार के दिन जब भी अमावस्या तिथि पड़े तो अमावस्या तिथि के दिन शिवलिंग का अभिषेक आपको अवश्य करना चाहिए। जब भी आप शिवलिंग का अभिषेक करें तो अभिषेक करने वाले जल में आपको थोड़े से काले तिल और काली मिर्च मिलाकर आपको शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। ऐसा करने से भी आपको पितृदोष से मुक्ति मिलती है। शिवलिंग के ऊपर आज के दिन कच्चा दूध, दही चढ़ाने से पितृ हैं वो प्रसन्न हो जाते हैं और आपकी मनोकामना को पूर्ण करते हैं। अमावस्या तिथि के दिन ब्राह्मण को भोजन कराना सबसे उत्तम बताया गया है। अगर आप आज के दिन ब्राह्मण को भोजन कराते हैं तो जन्मों से अतृप्त पितृ भी आपके तृप्त हो जाते हैं। अमावस्या तिथि के दिन किसी ज़रूरतमंद, किसी गरीब असहाय व्यक्ति को आप अनाज, रुपए, पैसे, कुछ कपड़े देकर आप अपने पितरों की कृपा दृष्टि प्राप्त कर सकते हैं। आज के दिन तुलसी पूजा का भी विशेष महत्व बताया गया है। तुलसी पूजा करने से हमारे पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। आज के दिन सुबह सवेरे सूर्योदय के समय तुलसी जी को जल अर्पित करना चाहिए, साथ में ही थोड़ा सा कच्चा दूध भी आपको तुलसी जी में अर्पित करना चाहिए। शाम के समय सूर्य अस्त के समय शुद्ध देसी घी का दीपक आपको तुलसी जी के समक्ष लगाना चाहिए।
आपको लगता है कि आपके घर में अशांति बनी हुई है, गृह कलेश चला हुआ है, पितृदोष है, तो ऐसे में आपको अमावस्या तिथि के दिन एक मुट्ठी काले तिल लेकर अपने घर परिवार के सभी सदस्यों के सर के ऊपर से उबार कर आटे में मिलाकर एक मोटी रोटी तैयार कर लें।
उस रोटी को आपको अच्छे से सेक लेना है। सेक लेने के बाद उस रोटी पर थोड़ा सा घी और गुड़ लगाकर आपको उस रोटी के चार हिस्से कर लेने हैं। एक रोटी का हिस्सा आपको कोए को खिला देना है, एक रोटी आपको गाय को खिला देनी है, एक रोटी आपको कुत्ते को डालनी है और एक रोटी आपको चींटियों को डालनी है। ऐसा करने से आपके घर में राहु, केतु, शनि, पितृदोष सभी दोषों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। काल सर्प दोष के लिए भी यह एक रामबाण उपाय है। आप इस उपाय को सात शनिवार भी कर सकते हैं। आप चाहें तो इस उपाय को ग्यारह शनिवार तक भी कर सकते हैं, जब तक आपको ऐसा लगे कि आपके घर में पितृदोष है वो समाप्त ही नहीं हो रहा है।
हरियाली अमावस्या के दिन एक भी पौधा अगर आप अपनी राशि के अनुसार लगा देते हैं
तो माता लक्ष्मी बारह महीने आपके घर में दोनों हाथों से धन बरसाती हैं, ऐसा शास्त्रों में वर्णन किया गया है। आप आज के दिन राशि के अनुसार इनमें से आप पौधा देख लें कि आपकी राशि के अनुसार कौन सा पौधा आपको लगाना है। ये पौधा आप कहीं भी खाली स्थान पर लगा सकते हैं। आप चाहें तो अपने गमले में लगा सकते हैं, आप चाहें तो कहीं भी नदी, तालाब, सरोवर, जहाँ पर आपको सही जगह दिखे, जहाँ तक आप इस पौधे का रोपण कर पाएँ, अच्छे से इसकी देखभाल कर पाएँ। जब तक यह पौधा अच्छे से वृक्ष ना बन जाए तब तक आपको इसकी देखभाल करनी है। मेष राशि वालों को आंवले का पौधा, वृष राशि वालों को जामुन का, मिथुन राशि वालों को चंपा का, कर्क राशि वालों को पीपल का, सिंह राशि वालों को वट वृक्ष या अशोक वृक्ष का, कन्या राशि वालों को बेलपत्र का, तुला राशि वालों को अर्जुन का पौधा लगाना चाहिए। और इसके साथ ही वृश्चिक राशि वालों को नीम का पौधा, धनु राशि वालों को कनेर का पौधा, मकर राशि वालों को समी का पौधा, कुंभ राशि वालों को आम का पौधा, मीन राशि वालों को बेर का पौधा। ये पौधे लगाकर आप अपने गमले में रख लें। इनकी आज के दिन पूजा करके आप चाहें तो किसी भी मंदिर में आप दान भी दे सकते हैं। अमावस्या तिथि के दिन गौ माता की सेवा करने का भी विशेष महत्व बताया गया है। गौ सेवा करने से आपके सभी दोष हैं वो समाप्त हो जाते हैं। आज के दिन आप गौ माता को हरा चारा अगर खिला सकते हैं तो हरा चारा अवश्य खिलाइए। अगर आप हरा चारा नहीं खिला सकते तो ऐसे में आप गुड़, चने की दाल, गेहूं, कोई भी अन्न लेकर उसमें गुड़ मीठा मिलाकर भी आप गौ माता को भोग लगा सकते हैं। आज के दिन चावल की खीर पितरों के तर्पण के लिए सर्वश्रेष्ठ बताई गई है। आज के दिन गौ माता को भी चावल या चावल की खीर आप अवश्य खिलाइए। ऐसा करने से भी आपके पितृ हैं वो संतुष्ट होते हैं। इसके साथ ही आजकल हर गली मोहल्ले में गौशाला की गाड़ियाँ आती हैं गौ सेवा के लिए। आप चाहें तो रुपए, पैसे, अन्न का दान आप गौशाला की गाड़ी में देकर भी कर सकते हैं। जितना आपका सामर्थ्य है उसके अनुसार ही दान करना चाहिए।
दान की महिमा अपरंपार है। दान जितना भी करते हैं उसका सवा गुना आपको लौटकर मिलता ही मिलता है। इस तरह से आप अमावस्या तिथि के दिन पितरों का तर्पण करें, उनसे अपनी कृपा दृष्टि प्राप्त करें। अमावस्या तिथि की महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आपको दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया करके वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।